Hello friends, I am your study mate Sarika Ramola और आज हम करने वाले हैं Weekly current affairs जो April 2023 का है। फ्रेंड्स, हमें करंट अफेयर को भी साथ लेके चलना होता है, इसलिए मैं Weekly current affairs भी आप लोगों के लिए बनाती रहूँगी। आप लोग प्लीज़ जो आप लोगों के करंट अफेयर के नोट्स हैं उसमें नोट डाउन करके इनके नोट्स बनाइए। साथ ही हम इसको डिस्कस भी करेंगे और कुछ जनरल स्टडी से भी रिलेटेड क्वेश्चन इससे बनते हैं तो वो भी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। साथ ही मैं आपको बताऊं कि हम हिंदी स्टार्ट हमने की है जनरल हिंदी यूनिट वाइज, दो इसकी क्लास कंप्लीट हो चुकी हैं। अगर आपने नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। साथ ही मैं आपको बताऊं तो उसमें बहुत सारे प्रैक्टिस सेट हैं और बहुत सारे चैप्टर हैं जनरल स्टडी से रिलेटेड, तो आप उनको प्लेलिस्ट में जाके कर सकते हैं, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में the great bank robbery NPAS scams and future of regulation नामक बुक के लेखक कौन हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी पट्टाभी राम इसके राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। अब आप देखिए ये बुक इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि भारत को आज़ादी कब मिली थी? 1947 में। 1947 से और अब तक के जो सबसे बड़े घोटाले हुए हैं 11, उन घोटालों का वर्णन है इस बुक में, ठीक है। पूरा उल्लेख किया गया है उन 11 घोटालों का, तो इसलिए the great bank robbery important book है, ठीक है। और राइटर कौन है? बी पट्टाभी राम है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एन एच ए आई ने कहा कहाँ के वनों के प्रवेश मार्गों पर फास्टैग आधारित भुगतान प्रणाली लागू की है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तेलंगाना की, ठीक है। इसे ध्यान देंगे। जो N A, sorry, N H A I है उसका पूरा नाम क्या होता है? National highways authority of India है, ठीक है। तेलंगाना की बात करेंगे तो आंध्र प्रदेश से अलग हुआ था ये, ठीक है। किससे? आंध्र प्रदेश राज्य से अलग हुआ और एक नया राज्य बना तेलंगाना। जनरल स्टडी में बहुत बार तेलंगाना कब राज्य बना ये डेट पूछी जाती है, तो ये बना था 2 जून 2014 को। इस डेट को याद रखेंगे, ठीक है। साथ ही मैं आपको बता दूं कि भारत में जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की सबसे बड़ी प्रतिमा है उसका अनावरण भी कहाँ किया गया है? तेलंगाना में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सांख्यिकी व कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के अनुसार F three, sorry, F twenty three, twenty यानी फाइनेंस ईयर 2023 में किस राज्य को M P L A D S fund का सबसे अच्छा उपयोग किया है? अब आप देखिए ये फंड होता क्या है। इसका मतलब है कि जो सांसद होता है उसको स्थानीय क्षेत्र के विकास के लिए जो फंड दिया जाता है उसका सबसे अच्छा प्रयोग किस राज्य के सांसद द्वारा किया गया है, सांसदों द्वारा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? गुजरात इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और इसका फुल नेम देख लेते हैं, फुल फॉर्म क्या होती है। इसकी फुल फॉर्म है members of parliament local area development scheme है, ठीक है। सांसद स्थानीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम। और इसका, इस फंड का जो प्रयोग किया है सबसे अच्छा किसने किया है? गुजरात ने किया है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मराठा उद्योग रत्न पुरस्कार 2023 किसे मिला? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? नीलेश सांबरे को मिला है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पांचवा क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में हाथी बचाओ दिवस, save the tiger save the elephant day कब मनाया गया? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 16 अप्रैल, ठीक है। दो बार एक क्वेश्चन लिख दिया यहाँ पे, चलिए कोई नहीं। सेव द एलिफेंट डे हो गया, कब मनाया जाता है? 16 अप्रैल को मनाया जाता है। अब देखिए 16 अप्रैल को ऐसा नहीं कि केवल भारत में बल्कि पूरे विश्व में सेव द एलिफेंट डे मनाया जाता है, ठीक है। और इसका उद्देश्य क्या होता है कि जो हाथियों के अस्तित्व के लिए उनके आवास हैं, पर्यावरण के संरक्षण के लिए उसके महत्व को समझा, समझना है और जो सभी देशों की सरकारें हैं उनको जागरूक करना है कि जिस हिसाब से विकास के नाम पे जंगल काटे जा रहे हैं, बल्कि जंगलों को सेव और फिर अगर काटे जा रहे हैं तो जंगल लगाने भी हैं, ठीक है, हाथियों के लिए। और हाथी क्या है? भारत का एक विरासत पशु है, ठीक है, इसे ध्यान रखना है। चलिए इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो 15 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? 15 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व कला दिवस मनाया जाता है। और 12 अप्रैल को जब मानव पहली बार अंतरिक्ष में गया था तो वो दिवस मनाया जाता है। और 1 अप्रैल से तो आप वाकिफ हैं कि 1 अप्रैल को क्या मनाया जाता है, ठीक है। चलिए छठा क्वेश्चन है, लंबे समय से किस देश में सत्ता पर कब्जा करने के लिए आर्मी और पैरामिलिट्री फोर्स के बीच खूनी संघर्ष हो रहा है, जिसमें 56 से ज़्यादा भारतीय नागरिकों की मौत हो गई? अब ऐसे जो देश होते हैं वो चर्चाओं में रहते हैं, वहां से क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सूडान हो जाएगा। सूडान की हम बात करेंगे तो जब ऐसा मुद्दा है तो सूडान के बारे में आपको कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए, जैसे सूडान किस कॉन्टिनेंट में पड़ता है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अफ्रीका महाद्वीप में सूडान एक देश है। और इसकी राजधानी जो है वो क्या है? खार्तूम है। और इसकी मुद्रा की बात करेंगे तो सूडानिस पाउंड क्या है? इसकी मुद्रा है। अब आप देखिए जो सेना के प्रमुख हैं सूडान में वो हैं ए एफ ए बुरहान, और पैरामिलिट्री फोर्स के प्रमुख कौन है? मोहम्मद हमदान डगलो हैं, ठीक है। अब हुआ ये कि सेना ने दो साल पहले ही सूडान में अपना राज कर लिया था, यानी जो सरकार है उस पर कब्जा कर लिया था। लेकिन इसके बाद क्या होता है, जो पैरामिलिट्री फोर्स है सूडान में, यानी जो अर्धसैनिक बल है, इसने भी क्या कर दिया, दावेदारी कर दी कि सर, जो सत्ता है उस पर मेरा भी हक होना चाहिए। तो इसीलिए इन दोनों के बीच में क्या हो रहा है, खूनी संघर्ष जारी है, ठीक है, सेना प्रमुख और पैरामिलिट्री फोर्स के बीच में। अमूमन देखा जाता है जब ऐसी सिचुएशन होती है तो सरकार जो सत्ता होती है और सेना के बीच लड़ाई होती है, लेकिन यहाँ पे दो फोर्सों के बीच लड़ाई हो रही है, इसलिए ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है।
चलिए सातवां क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में अंकटाड की रिपोर्ट के अनुसार वित्त वर्ष 2023 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? ठीक है, 2023 की बात हो रही है करंट की, तो इसमें मात्र 6% रहेगी, ठीक है, 6%। अब यहाँ पे देख लेते हैं, कई बार इसकी फुल फॉर्म पूछ ली जाती है अंकटाड की और स्थापना भी पूछ ली जाती है। तो इसका पूरा नाम क्या है? United Nation Conference on Trade and Development है और इसकी स्थापना हुई थी 1964 में और मुख्यालय कहाँ पे है? जनेवा, जो कि कहाँ पे है? स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। चलिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे भी बन जाता है कि जो अंकटाड है इसकी वर्तमान जो महासचिव हैं वो एक अर्थशास्त्री हैं रेबेका ग्रीनस्पैन, ठीक है, और ये पहली महिला महासचिव बनी है अंकटाड की, इसे ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केनरा बैंक और भारत बिल पे ने किस देश में भारतीय प्रवासियों के लिए सीमा पार बिल भुगतान के लिए समझौता किया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ओमान हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आ रहा है एक और, फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता? ठीक है, फेमिना मिस इंडिया 2023 की बात हो रही है और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नंदिनी गुप्ता हो जाएगा, ठीक है। 19 वर्षीय हैं नंदिनी गुप्ता और इनका जो संबंध है वो कहाँ से है? राजस्थान से है। अमूमन जो फेमिना मिस इंडिया कॉन्टेस्ट होता है ये मुंबई में होता है, लेकिन इस बार मणिपुर की राजधानी इम्फाल में किया गया। और इसी के साथ जो अब मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता होगी संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई में, इसमें पार्टिसिपेट करेंगी नंदिनी गुप्ता भारत की तरफ से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज एनएसई में कौन दो नए इंडेक्स को लॉन्च किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। इन दोनों की फुल फॉर्म मैंने यहाँ पे लिखी है। पहला है रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट, दूसरा है इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट है, ठीक है। तो इसे भी देख लेंगे आप लोग, कभी ऐसा क्वेश्चन इकोनॉमी से कई बार एग्जाम में क्या होता है हावी हो जाता है वो, और ये पूछा जाता है, प्रतिशत दरें हो गई और ऐसी चीज़ें पूछ ली जाती, ठीक है। चलिए नेक्स्ट और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, भारत की सबसे उम्र दराज धावक का नाम क्या है जिन्होंने world masters athletes indoor championship 2023 में 3 गोल्ड मेडल जीते? तो ये क्या है, एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भगवानी देवी डागर हो जाएगा राइट आंसर। 94 साल की हैं डागर और इन्होंने 3 खेलों में गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। एथलीट में आते हैं ये सारे। पहले हम देखेंगे, कभी-कभी क्वेश्चन ऑप्शन में दे सकते हैं कि किन किन में गोल्ड मेडल जीता है भगवानी देवी डागर ने, ठीक है।
पहला है 60 मीटर रेस, दूसरा है डिस्कस थ्रो और तीसरा है शॉर्ट पुट। 60 मीटर रेस, ठीक है, डिस्कस थ्रो यानी जो चक्का फेंक होता है और शॉर्ट पुट यानी कि जो गोला फेंक होता है। तो इन तीनों गेम्स को आप याद रखेंगे, साथ ही इनका नाम याद रखेंगे। तीन गोल्ड मेडल मिला और चौरानवे साल की है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 17 अप्रैल हो जाएगा। और ऐसे क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं, ठीक है। इसका जो थीम है 2023 की, वो अभी मैं आपको बताऊं, पहले मैं आपको बताती हूँ कि जनरल स्टडी में ये क्वेश्चन आता है। देखिए, जो हीमोफीलिया है एक जेनेटिक डिजीज़ है, ये आनुवंशिक रोग है और किसी को भी पता नहीं रहता है कि वो इस रोग से पीड़ित है, लेकिन कभी इन केस जो फिजिकली किसी के बॉडी में चोट लग गई या कोई दुर्घटना हो गई तो शरीर के बाहर जब रक्त बहता है, ब्लीडिंग होती है, तो वो रक्त जमता नहीं है, ठीक है, जो जानलेवा भी हो सकता है। तो तभी पता चलता है कि ये इस डिजीज से क्या है, ग्रसित है, ठीक है। हीमोफीलिया, जहाँ पे खून बहता है और बंद नहीं होता है, ठीक है, और क्या है, जेनेटिक डिजीज है ये। 2023 में इसकी थीम की बात करेंगे तो ये थी सभी के लिए पहुंच, देखभाल के लिए वैश्विक मानक के रूप में रक्त स्राव की रोकथाम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिए जाते हैं। इस राज्य की सरकार ने तकनीकी शिक्षण संस्थानों में आईटी नेटवर्क को मजबूत करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक नॉलेज नेटवर्क प्रोजेक्ट शुरू किया है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिहार हो जाएगा। चेक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नासा के मून टू मार्स, ठीक है, कार्यक्रम है क्या, कौन सा? मून टू मार्स कार्यक्रम का प्रमुख किसे बनाया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अमित क्षत्रिय को बनाया गया है, ठीक है। और ये भारतीय मूल के अमेरिकी सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं, बेसिकली रोबोटिक इंजीनियर हैं, ठीक है। और साथ ही इसमें क्या है, ये जो मिशन है इसमें पहले बेस बनाया जाएगा मून पे, ठीक है। इस योजना में क्या होगा, बेस मून पे, चांद पे बनाया जाएगा और उसके बाद चांद से मंगल ग्रह पर मानव मिशन भेजा जाएगा, ठीक है। इसके लिए प्रोग्राम चल रहा है। और साथ ही हम बात करेंगे जो नासा है ये क्या है, अमेरिका की एक अंतरिक्ष एजेंसी है। और यहीं पे आप लोग रशिया की अंतरिक्ष एजेंसी का नाम ढूंढ लेंगे, भारत की जो अंतरिक्ष एजेंसी है, चीन की अंतरिक्ष एजेंसी है, फ्रांस की, जो बड़े-बड़े देश हैं, इकोनॉमी है 10 जिनकी इकोनॉमी बहुत अच्छी है, चाइना की, तो इनकी जो अंतरिक्ष एजेंसियां हैं इनके नाम नोट डाउन कर लेंगे, ये कई बार मैच करने के लिए आ जाता है, ठीक है। चलिए, जो नासा है ये अमेरिकी की अंतरिक्ष एजेंसी है और इसका पूरा नाम क्या है, National Aeronautics and Space Administration है, ठीक है, फुल फॉर्म नासा की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जी ट्वेंटी के वित्त मंत्री और केंद्रीय बैंक के प्रमुखों की मीटिंग कहाँ आयोजित की गई? हाल ही में, यानी हम बात कर रहे हैं अप्रैल की।
ठीक है, अप्रैल की बात हो रही है ये, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वॉशिंगटन डीसी हो जाएगा। अब आप देखिए, अगर आ, कभी ये क्वेश्चन पूछा गया, क्योंकि जी ट्वेंटी की इस बार अध्यक्षता भारत कर रहा है, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपको यहाँ पे ध्यान सिर्फ ये चीज़ रखनी है कि जो पहली मीटिंग हुई वो भारत के बेंगलुरु में फरवरी में संपन्न हुई और वो भी किसकी थी? वित्त मंत्रियों की थी, जी ट्वेंटी ग्रुप की। ठीक है, इसके बाद जो दूसरी मीटिंग हुई वो वॉशिंगटन डीसी में हुई। ठीक है, पहली बेंगलुरु, दूसरी वॉशिंगटन डीसी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के बच्चों के लिए ऑक्सफोर्ड मलेरिया वैक्सीन की मंजूरी दी गई? तो राइट आंसर हो जाएगा घाना की, घाना देश ने दी। ठीक है, ऑक्सफोर्ड जो यूनिवर्सिटी है वो कहाँ पे है? इंग्लैंड में है। और साथ ही जो ये वैक्सीन है इसका पूरा नाम है आर ट्वेंटी वन मैट्रिक्स एम, इसका पूरा नाम है। और इसको डेवलप किसने किया है? जो ये वैक्सीन है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों द्वारा डेवलप की गई है। ठीक है, अब आपको जनरल स्टडी में यहाँ से क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि जो मलेरिया रोग होता है वो मच्छर के काटने से होता है, लेकिन कौन से मच्छर के काटने से होता है? ठीक है, तो जो फीमेल एनाफ्लीज होती है उसके काटने से होता है। ठीक है, मादा मच्छर जो, इसे ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने 18 वर्ष की मतदान आयु को भेदभावपूर्ण बताया है? तो राइट आंसर हो जाएगा न्यूजीलैंड में, क्योंकि न्यूजीलैंड में चाह रहे हैं न्यूजीलैंड में कि 16 साल मतदान की उम्र हो, और अभी भी वहाँ का जो सुप्रीम कोर्ट है उसने निर्णय दिया है कि जब भी वहाँ की पार्लियामेंट 16 साल से 18 साल के बीच के बच्चों के लिए कोई कानून बनाती है तो उसमें उनका मतदान, जो 16 साल के बच्चे हैं उनका मतदान 16 से 18 के बीच, ठीक है, इनका मतदान करवाना जरूरी है, इनकी इच्छा जाननी जरूरी है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, हाल ही में बाबू मणि का निधन हुआ, इनका संबंध किस खेल से था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? फुटबॉल हो जाएगा, क्योंकि भारत के ये पूर्व भारतीय फुटबॉलर खिलाड़ी थे जिन्होंने 55 इंटरनेशनल मैच खेले थे। ठीक है, और साथ ही जो सैफ गेम्स होते हैं, सैफ गेम की फुल फॉर्म भी याद कर लेंगे, कई बार पूछ ली जाती है। साउथ एशियन फेडरेशन गेम में इन्होंने 2 गोल्ड मेडल भी जीते। ठीक है, तो याद रखेंगे बाबू मणि, गेम कौन सा? फुटबॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ओपेक देशों ने तेल उत्पादन में कटौती की है, ओपेक की स्थापना किस वर्ष हुई? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 1960 में हुई थी ओपेक की स्थापना। देखिए क्या होता है, ओपेक की फुल फॉर्म देख लेते हैं पहले, कई बार पूछ ली जाती है। ओपेक की स्थापना हुई 1960 में और इसका पूरा नाम क्या है? Organisation of the petroleum exporting countries इसका पूरा नाम है। यानी जो लोग तेल का उत्पादन और उसका निर्यात करते हैं उन लोगों का एक संगठन है ये। ठीक है, 1960 में तेल उत्पादक और निर्यातक देशों में, जिसमें ईरान, इराक, सऊदी अरब, कुवैत जो कि मिडिल एशिया के देश हैं, और उनके साथ साउथ अमेरिका की एक कंट्री वेनेजुएला, ये पांचों मिले और इन्होंने ओपेक की स्थापना की। इसके बाद ओपेक में जो सदस्य देशों की संख्या हो गई वो कितनी हो गई, 13 हो गई। लेकिन आजकल एक नया कॉन्सेप्ट चल रहा है ओपेक प्लस। ओपेक प्लस में 13 कंट्री तो ऑलरेडी हैं, प्लस इसमें 10 कंट्री और जुड़ गई हैं जो तेल उत्पादक देश हैं, ठीक है। इसका मुख्यालय भी याद कर लेंगे आप, वियना में है, और वियना किसकी राजधानी है, ऑस्ट्रिया की राजधानी है। एक जो क्वेश्चन है ये आप लोगों के लिए होमवर्क है कि भारत का सबसे बड़ा उर्वरक आपूर्तिकर्ता देश कौन बना और किस साल की बात हो रही है, 2023 की, और ये आंसर आपको बताना है, ठीक है। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, और आप लोग इसको देखिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है देश विदेश से रिलेटेड, तो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नोट्स बनाते रहिए, पढ़ते रहिए, और मैंने आपको पहले भी कहा है कि जो भी पढ़ाई करेंगे अपने कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए पढ़ना है, केवल क्वेश्चन और आंसर से नहीं होगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे होपलेस हो रहे हैं कि कम मार्क्स आ रहे हैं, उससे अभी आप एक ही एग्ज़ाम में दो ही एग्ज़ाम दे के ऐसे नहीं कह सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे एग्ज़ाम आएंगे आपको, वो सब देने हैं, ठीक है। एक डेढ़ की साल की जो आपने पढ़ाई की होगी वन लाइनर, लेकिन आप 3 से 6 महीने ऐसी पढ़ाई करके भी देखिए जो डीप स्टडी होगी, ठीक है। तो मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।